इधर पंचाय चुनाओं से पहले कॉंग्रेस को एक और जटका लगा सिहावल से पूरो विधायक विश्वा मित्र पाठक बीजेपी में शामिल हो गया विंद के कई नेताओं ने बीजेपी का दामन थाम लिया तो चार जनपत सदसे चार पूर्वे जनपत सदसे और चालिस पूर्वे सरपंच स्थियम शिवराज बीडी शर्मा की मौझूदगी में इनोंने सदस्ता गरड़ की तो पंच सरपंच समय सौ से ज़्यादा लोग पीजेपी में शामिल हुए है तो बड़ी खबर है ये कॉंग्रेस को एक और बड़ा जटका यहाँ पर लगा है तो उसके हम शिवराज और बीडी शर्मा की मौझूदगी में सदस्ता यहाँ पर बहुत से कॉंग्रेसी में इताउने लिया कॉंग्रेस को जटके बेजटा तो बिंद के कई नेताओं ने बीजेपी का कमत थाम लिया हाथ का साथ छोड़ दिया चार जनपस सदस्ते चार पूर्व जनपस सदस्ते तो सभी लोगों ने सियम शिवगाज और वीडी शर्मा की मौझूदगी में बीजेपी की सदस्ता हासल की अमरितानशी जोशी अमाई सेयोगी से खबर पर जूड़ गई है अमरितानशी एक बड़ा जटका यहाँ पर कॉंग्रेस को लगा है क्या कहना है वज़े क्या बताई इन सभी लोगों ने कि यह छोड़ रहे हैं कॉंग्रेस इसके पीछे की असल वज़े क्या निकल कर सामने आए किसी बात हुई होकर तो देखिए मैं आपको यह बताना चाहती हूँ कि जो पूर विधाय कुश्म मित्र हाठक है उन्होंने 2008 में कॉंग्रिस छोड़कर बीज़ेपी जॉइन की थी लेकिन बीच में कुछ कारणों से उनका बीज़ेपी से अलगाव हुआ उन्होंने यह जो जगा है जो बीज़ेपी पार्टी है वो छोड़ दी लेकिन उसके बार अगे दुबारा उन्होंने स्टेम शिवराज और वीडी श्रमा की मौझूदकी में बीजेपी की सद्शिता हासिल की है दुबारा से और उनकी हाँ पर घर वापिसी हुई है हम कह सकते हैं और अपने साथ 110 जन प्रतिनिदी जिसमें पदादी कारी जन प्रतिनिदी और कई सरपंज में शामिल है उन्हें साथ लेके आए एक बड़ा जटका कॉंग्रेस को यहाँ पर जाहिसी बात है क्योंकि एक बड़े पूर्विधायक जिनकी उस शेत्रे में अच्छी खासी पकड़ थी वो तुबारा बीजेपी में शामिल हुए है और जब उनसे बादशीत की निईस को अरव जटके हैं तो यहां पर एक बड़ा जटका लगता हुआ कॉंग्रेस को इरादा मीजे पर दुबारा लेके चलेगी और कॉंग्रेस को एक बड़ा जटका यहां पर दुबारा मिलता हुआ नजर आएगा क्योंकि एक और शेत्र में अब कॉंग्रेस को दुबारा मेनेज़ करने की जरूर करनी पड़ेगी तो इसी पिस हमें इस चीज़ा समझ में तो पार्टी को देख होए कि उमीद्वारी को यहां पर लगातार हम देख रहे हैं कि नेताओं जाने का इस तमाम जानकारी के लिए यहां पर तो कॉंग्रेस से जाने का सिलसला यहां पर जा रही है